नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस kbc 100 क्वेश्चन सीरीज में। इस वीडियो में हम कौन बनेगा करोड़पति के लिए टॉप 20 प्रश्न भाग वन देखेंगे। यह प्रश्न हमारे प्रिय पाठकों और दर्शकों को दिए गए हैं ताकि आप भी इन प्रश्नों के माध्यम से अपनी ज्ञान का आकलन कर सके। तो बिना देर किए आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन, भारत ने विदेशी जमीन पर अपना पहला टेस्ट किस देश के खिलाफ जीता था? A England, B Australia, C New Zealand, D Sri Lanka. सही उत्तर है सी न्यूजीलैंड। क्वेश्चन टू, भारत ने जब विदेशी जमीन पर टेस्ट में पहली जीत दर्ज की थी तब उस समय भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? A Mansoor Ali Khan Pataudi, B Vinoo Himmatlal Mankad, C Pali Umrigar, D Vijay Hazare. सही उत्तर है A Mansoor Ali Khan Pataudi. Question three, test cricket में भारत का सबसे कम उम्र का कप्तान कौन रहा था? A Vinoo Himmatlal Mankad, B Mansoor Ali Khan Pataudi, C Lala Amarnath, D Vijay Merchant. सही उत्तर है B Mansoor Ali Khan Pataudi. Question four, test cricket में भारत का सबसे अधिक उम्र का कप्तान कौन रहा था? A Vinoo Himmatlal Mankad, B Mansoor Ali Khan Pataudi, C Lala Amarnath, D Vijay Merchant. सही उत्तर है A Vinoo Himmatlal Mankad. Question five, निम्न में से कौन से भारतीय टेस्ट कप्तान की मौत पोलो खेलते हुए हुई थी? A Vinoo Himmatlal Mankad, B C K Nayudu, C Pali Umrigar, D Iftikhar Ali Khan Pataudi. सही उत्तर है D Iftikhar Ali Khan Pataudi. Question six, IPL में इनमें से किसने उस टीम के खिलाफ हैट्रिक ली है जिस टीम के वह अभी वह कप्तान है? A Yuvraj Singh, B Rohit Sharma, C Praveen Kumar, D Andrew Tye. सही उत्तर है B Rohit Sharma. Question seven, Sachin Tendulkar third umpire द्वारा आउट दिए जाने वाले पहले क्रिकेट खिलाड़ी है, तो उस अंपायर का क्या नाम था जिसने आउट दिया था? A Karl Liebenberg, B Cyril Mitchley, C Dave Orchard, D Ian Gould. सही उत्तर है A Karl Liebenberg. Question eight, third umpire द्वारा एलबीडब्ल्यू आउट दिए जाने वाले पहले खिलाड़ी कौन है? A Sachin Tendulkar, B Wasim Akram, C Shoaib Malik, D Sanath Jayasuriya. सही उत्तर है C Shoaib Malik. Q nine, Sachin Tendulkar को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में हिट विकेट आउट करने वाले एकमात्र गेंदबाज कौन है? A Shane Warne, B Brett Lee, C Shoaib Akhtar, D Glenn McGrath. सही उत्तर है B Brett Lee. Question ten, Sachin Tendulkar ने अपने समय टेस्ट खेलने वाले सभी देशों के खिलाफ शतक लगाए, सिर्फ एक देश को छोड़कर, वह देश कौन सा है? A Bangladesh, B Pakistan, C England, D Zimbabwe. सही उत्तर है D Zimbabwe. Question eleven, सचिन तेंदुलकर ने वनडे में 340 बार ओपनिंग की है, लेकिन टेस्ट क्रिकेट में मात्र एक बार ओपनिंग कौन सी टीम के खिलाफ की थी? A Pakistan, B Sri Lanka, C South Africa, D New Zealand. सही उत्तर है D New Zealand. Question 12, Sachin Tendulkar का टी बीस क्रिकेट में एकमात्र विकेट कौन था? A Justin Kemp, B Andre Nel, C Ashwell Prince, D Justin Ontong. सही उत्तर है A Justin Kemp. Question 13, Bharat में जन्मे कौन से एकमात्र क्रिकेट खिलाड़ी को पाकिस्तान के नागरिक सम्मान सितार ए इम्तियाज से सम्मानित किया गया था? A Dave Whatmore, B Mickey Arthur, C Bob Woolmer, D Geoff Lawson. सही उत्तर है C Bob Woolmer. Question 14, T twenty cricket में रिटायर्ड आउट होने वाले एकमात्र खिलाड़ी कौन है? A Jason Roy, B Sonam Tobgay, C Hasan Rashid, D Mahela Jayawardene. सही उत्तर है बी सोनम तोबगे। क्वेश्चन 15, अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में अभी तक कौन सी एकमात्र टीम के दो खिलाड़ी एक ही टेस्ट मैच व एक ही दिन रिटायर्ड आउट हुए हैं? A Bharat, B Pakistan, C Afghanistan, D Sri Lanka. सही उत्तर है डी श्रीलंका। क्वेश्चन 16, महात्मा गांधी ने अपने जीवन में कौन सी एकमात्र विदेशी भाषा की फिल्म देखी थी? A Mission Germany, B Mission Moscow, C Mission Paris, D Mission Poland. सही उत्तर है बी मिशन मास्को। क्वेश्चन 17, तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाली एकमात्र महिला कौन थी? A Sarojini Naidu, B Radhabai Subhanarayan, C Begum Jahanara Shahnawaz, D Annie Besant. सही उत्तर है सी बेगम जहांआरा शाहनवाज। क्वेश्चन 18, भारत में किए गए पहले हार्ट ट्रांसप्लांट के सर्जन टीम में कौन से बॉलीवुड अभिनेता के पिताजी भी शामिल थे? A Govinda, B Akshay Kumar, C Chunky Pandey, D Anil Kapoor. सही उत्तर है सी चंकी पांडे। क्वेश्चन 19, नेपाल के सबसे ज्यादा प्रधानमंत्रियों का जन्म भारत के कौन से शहर में हुआ है? A Darjeeling, B Varanasi, C Ladakh, D Dehradun. सही उत्तर है बी वाराणसी। क्वेश्चन 20, निम्न में से कौन से देश में पिता प्रधानमंत्री व पुत्री उप प्रधानमंत्री रहे हैं? A Nepal, B Bhutan, C Sri Lanka, D Afghanistan. सही उत्तर है ए नेपाल। धन्यवाद दोस्तों, आपने देखा कौन बनेगा करोड़पति के लिए टॉप 20 प्रश्न भाग 1। ये थे 20 महत्वपूर्ण सवाल और दिलचस्प उत्तर। आशा है आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी। अगले भाग में हम आपके सामने लाएंगे और रोचक प्रश्न जो आपके ज्ञान का अंतर्मन करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। फिर मिलते हैं अगले भाग में। धन्यवाद।